अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साजीदी क्लासेस में आपका स्वागत है आज के हमारे स्वीडियो में हम सीखेंगे के एक छोटे बच्चे का मास किस तरह से बनाते हैं मैंने घर में सब के लिए बनाया है आज मैं अपनी भांजी के लिए बना रही हूँ वो बहुत छोटी है देड़ साल की है सोचा आपके साथ शेयर करूँ तो आए शुरू करते हैं मैंने एक पेपर लिया है और एक प्याला है इसकी जो चोड़ाई है वो छे इंची है यह देखी आप इसका हम निशान लगा लेगी इस तरह से अब इसे हम चार फोल्ड करेंगे इस तरह से यह देखिए चार फोल्ड हो चुका है अब हमें निशान लगाना है यह जो आप नोग देख सकते हैं यहां से हमें लेना है देड़ी इंच यानि की 1.5 और उसके अपोजिट है जहां पर गोलाई है वहां पर हमें निशान लगाना है अब इसी प्याले की मदद से गोलाई हम लगाएंगे ऐसे यह देखिए अब इसकी कटिंग करेंगे हम इस तरह से यह देखिए पर काटेंगे कपड़ा डबल फोल्ड कर लिया है अब मास इसके पर रखना है पीन की मदद से इसे हम अटेच कर लेंगे कर ले है अब से व अब पीस हुट रखने हम इसे यह देखिए यह देखिए यह जोटे यह देखिए रखना है अब काटे यह हमरें अब इससे हम यह सीधा फिलसी के ओपर सीधा कपड़ा इस तरह से रखके जो गोलाई है यहां पर हमें ऐसे स्लाई करनी है कि दोनों साइड हमारी सिलाई लग चुकी है अब हमें सिलाई यहां करनी है यहां से पुरा स्टार्ट करकी फिर यहां पर पुरा स्टार्ट करकी इतना हमें खुला छोड़ना है ताके हम इसे पलट सके वेसे में पलट लेने मैंने स्कूर्ड्राइवर की मदद से सीधा कर लिया है आप भी कर सकते हैं यह देखिए आप इस पर हम प्रेस करेंगे ताकि यह अच्छे से बैट जा इसकी सिलाई है मैंने इलास्टिक ली हूँ अब इसका जो साइज है यह देखिए यहां से हमें चार इंच की इलास्टिक लेने हैं इस तरह के दो पीसे निकाल लें हैं इसमारे में में है कंवा है तो अब सबसे पहले यह सिलाई कर लेंगे हम जो हमने खूला छोड़ा था Gibson एधिया यहां से हमें पूरी चुलाई करते हुछ जाह आदिए पर यहां और यहां से पूरी सिलाह करते हुछ सिलाई यहां यहां नएए three겠습니다 अब हमें इसमें इलास्टिक लगाने हैं यह देखिए इलास्टिक इसमें इसमें रखिए और फिर हमें इसलाई करने हैं अब देखिए लास्टिक लग चुकी हैं अब हमें इसे इस तरह से रख कर ऐसे एक टाका लगाना है अब आफा ते जह लोगाँ है अब हमां सुन्हाका अब इसे हमंदर दालना हैं ताकि आ फिर हमें आपकर ने स्लाइ और ने खेन-ब इसकर्ट अब इससे हम आप तो ने यहां दाला आपकर वो कंशेंस अ haul बैक्तिक जाले तो नहया हुआ हैं आज के हमारे इस वीडियो में बस इतना ही हम और भी अलग-अलग तरीकों से मास बनाना सीखेंगे अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें इस पैंडेमिक में आप अपना और अपने फैमिली का बहुत खयाल रखें मिलते हैं हम हमारे अगले वीडियो में इंशाला अला हाफिर